नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? मैं आपका अपना श्रवण CLC Sikar से। आप दोस्तों इस समय जिला स्तरीय प्रतिभा खोज प्रतियोगिता एग्जाम जो 27 फरवरी को आज आपने 12 से 2 के बीच राजस्थान के 270, 270 परीक्षा केंद्रों पे दी है, पांचवीं, छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं। और आप अब उस पेपर का देख रहे हैं वीडियो Solution CLC Sikar के यूट्यूब चैनल प्लेटफॉर्म पे। क्यों सही कह रहा हूं? बोलो, पेपर कैसा रहा? मजा आया? देखो ओएमआर सीट मिली है ना, एक इतना सुंदर सा पेपर आपके पास आया, ऑब्जेक्टिव एग्जाम आपने पहले बार दी। एक बात ध्यान चाहूं बच्चों, गार्जियंस आप भी इसको देख रहे हैं, सुने, ये एग्जाम केवल स्कॉलरशिप का मकसद नहीं होता हमारा। इस एग्जाम का मकसद केवल स्कॉलरशिप नहीं है, केवल एडमिशन नहीं है। इस एग्जाम का मकसद है कि पांचवीं, छठी, सातवीं में ही बच्चे को बता दिया जाए कि ओएमआर सीट क्या होती है, ऑब्जेक्टिव एग्जाम क्या होती है। क्योंकि साहब NEET और JEE या कोई भी एग्जाम देना कॉम्पिटिटिव, करीब करीब एग्जाम्स आजकल कहाँ होती है, ओएमआर पे होती हैं। तो आप सोचो कि एक पांचवी क्लास का बेटा बेटी आज ओएमआर को भर रहा है, हो सकता है उसे गलतियां हो गई होंगी, हो सकता है एग्जाम को ढंग से नहीं दे पाया होगा, फिर भी उसने एक कदम बढ़ाया अपने अच्छे भविष्य की तरफ। तो ये वीडियो Solution आप देख रहे हैं, हर क्लास का अलग अलग वीडियो Solution है, पूरा वीडियो Solution देखें। आपको किसी भी प्रश्न में लगता है कि हमने Solution गलत दे दिया या कि गलत है, तो प्लीज आप अपना नाम, अपनी क्लास, अपना रोल नंबर और क्वेश्चन नंबर लिख के मेरे इस नंबर पे double nine two eight seven three double eight double eight WhatsApp कर दें आप लोग। बोलो हाँ या ना। और 27 तारीख की ही रात को 9 बजे इस पेपर की आंसर शीट भी आपके पास आ जाएगी। इस पेपर की आंसर शीट भी आज 27 फरवरी को ही रात को 9 बजे हमारी साइट पे, साइट कौन सी, D T S E dot C L C Parivar dot in, यानी इस एग्जाम की जो भी हिस्ट्री है वो सारी यहीं रहेगी। अब फिर से एक बार स्लाइड देख लें, D T S E dot C L C Parivar dot in. Okay, exam हो गई, वीडियो Solution देख लिया, डाउट खत्म हो गए, आंसर मिला लिए, नंबर जोड़ लिए। ओके डियर, रिजल्ट कब आएगा? ध्यान आपको, रिजल्ट आएगा 3 मार्च को शाम को 5 बजे। हाँ, वो साइट पे जाओ, देखो आप साइट पे जाओगे, ये रिजल्ट की साइट खुलेगी 3 तारीख को ही 5 बजे। देखो ये रहा, अपना रोल नंबर फीड करो, अपना मोबाइल नंबर फीड करो। अब पुरस्कार कब दिए जाएंगे, लो लिस्ट पड़ी, वैसे आपको पता है आपके पेपर के लास्ट पेज पे देखा होगा ना, ये किस जिले में हम लोग कब आ रहे हैं। बाकी स्लाइड भी देख लो आप हमारी साइड पे। हाँ, सीकर, चूरू, झुंझुनू, अजमेर, राजसमंद की डेट्स हम होली के बाद देंगे, क्योंकि आपको पता 5 मार्च से लेके 16 मार्च तक लगातार मैं फंक्शन कर रहा हूं। हाँ, मैं खुद आ रहा हूं साहब, बिल्कुल बिल्कुल 29 के 29 जिले में खुद कवर करने आऊंगा। नो डाउट लोड रहेगा, भागादौड़ी रहेगी, लेकिन दोस्तों झोंपड़ी में बैठी खोपड़ियों को आगे बढ़ाना, प्रतिभाओं को तलाश कर आगे लेके जाना, मेरे जैसे बहुत से और भी श्रवण गांव में बैठे होंगे, मेरे से बहुत से श्रवण को श्रवण CLC तक के मुकाम पे पहुंचाने का अभियान आखिरी सांस तक रहेगा मेरा। CLC बाई चांस नहीं है साहब। आज के 26 साल पहले जब SIKAR में मैंने कोचिंग स्टार्ट किया था, माफी चाहता हूं गलत शब्द काम ले रहा हूं, अपने आप में कैरियर का सुसाइड केस था ये। आज तो लोग नकल करते हैं यहां, आज तो चलते हुए बाजार में कोई भी अपने ठेला लगा लेता है, लेकिन हमने SIKAR की जमीन पे एक बीज बोया, उस बीज की खुशबू है कि आज हजारों हजारों बेटा बेटी हर साल CLC के माध्यम से मेडिकल में जाता, IT में जाता, एनआईटी में जाता है। CLC ना किसी की होड़ में बनी, ना किसी को तोड़ के बनी। CLC मूल बीज है, एक विचार बीज है जो जमी फोड़ के बनी। और इसीलिए दोस्तों आज 270 गार्जियन सब सोच के देखो, राजस्थान के 29 जिले 270 सेंटर पे एक टाइम एग्जाम, पेपर की क्वालिटी आपके सामने है, अल्टीमेट पेपर, उसका रिजल्ट कब आएगा, आप Video Solution देख रहे हैं, आप की देख रहे हैं, उसके बाद फंक्शन, और हर जिले पर आकर, ऐसा नहीं कि एग्जाम करा ली फिर मैं आओ SIKAR आ जाओ हमारे पुरस्कार लेने, क्यों भाई SIKAR क्यों आओ, SIKAR तो बाद की बात है। आपके जिले पर आकर आपका पुरस्कार वितरण किया जाएगा। डेट और टाइम आप जरूर प्लीज वॉच कर लें। हाँ, पुरस्कार वितरण समारोह में सभी मेरे अपने सादर आमंत्रित हैं। जिन बच्चों ने एग्जाम दी है उनको तो आना ही आना है, अन्य बच्चे भी MOTIVATIONAL सेमिनार भी होगा हमारा वहां, उसको सुनना भी आप आना चाहें तो आप आ सकते हैं। वैसे इस कोरोना के टाइम में मेरे शाम के लाइव सेशन से बहुत से प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष मेरे अपने जुड़े हुए हैं। आपको ध्यान है ना, मैं डेली शाम को साढ़े छह बजे CLC Sikar Facebook page, CLC Sikar YouTube channel और श्रवण CLC मेरे जो पेज है उन सब पे साढ़े छह लाइव आता हूं। आज मुझे बहुत अच्छा लगा। आज लेटेस्ट वीडियो से पहले ही हमारे भरतपुर के दो बहुत ही गांव के सिंपल से किसान भाई आए, उन्होंने कहा चौधरी साहब हम आपका लाइव देखते हैं, तो सिर्फ मेरे आंखों पानी आ गया। उस दिन पता लगा कि दोस्तों हकीकत ये है, भगवान कृष्ण की बात आज बहुत अच्छी लगी कि यदि कर्म को मन से किया जाए तो फल की इच्छा करने की कहीं आवश्यकता नहीं है, फल भगवान अपने आप देता है, तो दे रहा CLC को। ओके, वापस पॉइंट पे आते हैं। ठीक है डियर, तो एग्जाम हो गई, Video Solution देख लिया, की आ गई। 5 मार्च से 16 मार्च तक आपको फंक्शन में आना है। हाँ भाई, फंक्शन में आने के लिए, पुरस्कार के लिए आपको अपने एडमिट कार्ड, प्रवेश पत्र की कॉपी साथ लानी होगी। और एक बात निवेदन करना चाहूंगा, यदि आप फंक्शन में नहीं आ पाए तो फिर पुरस्कार देने के लिए संस्था की व्यवसायिक जिम्मेदारी नहीं है, फ्रेंडली जिम्मेदारी फिर भी हमारी है। हाँ, SIKAR कभी आओगे तो दिए दिया जाएगा। आप सोचो कि उदयपुर फंक्शन था, मैं वापस उदयपुर पुरस्कार देने आऊंगा, संभव नहीं हो सकता। हाँ, SIKAR आने के बाद आप पुरस्कार बाद में ले सकते हैं। मैं बहुत गहरी बात कह रहा हूं। फंक्शन जिस डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर फंक्शन पे आपको पुरस्कार लेना है तो प्लीज खुद आना पड़ेगा, एडमिट कार्ड साथ लाना होगा, और नगद पुरस्कार के लिए आपको अपना आधार कार्ड भी साथ लाना होगा। और इसके अलावा मैं इस वीडियो से सब अपनों से अपील करता हूं, जो जिंदगी में कुछ करना चाहते हैं, जो जितना जानते हैं दोस्तों जो जीना जानते हैं, वो काम सिखाती है CLC. CLC जीतना सिखाती है, जीना सिखाती है। ये सुनना देखना है तो आपका अपना श्रवण आपके खुद के जिले में आ रहा है आपसे बात करने के लिए। हर दिन सुबह शाम दोनों टाइम मीटिंग्स, लोड रहेगा, पर फिर भी एक जुनून है। फिर किसी झोंपड़ी में बैठी खोपड़ी को IT में भेजना है, फिर किसी सामान्य से परिवार के बच्चे को दिल्ली एम्स भेजना है। साहब सपने बड़े हैं तो काम तो करना ही पड़ेगा ना, सपने बड़े हैं तो जगना ही पड़ेगा ना साहब। कलाम साहब की बात साहब बहुत अच्छी लगती है कि सपने वो नहीं होते सोने के बाद आते हैं, सपने वो होते हैं जो सोने नहीं देते हैं। और इसी सपनों को पूरा करने के लिए हम जिले जिले, गांव गांव, डगर डगर घूम रहे हैं। क्योंकि माफी चाहता हूं उन लोगों के तो बहुत रखवाले हैं जिनके घर में अर्थ भी है और गाइडलाइन भी है। श्रवण और CLC तो उनके सारथी हैं जिनके घर में ये नहीं पता IT medical क्या होती है। अर्थ का भी थोड़ा अभाव है, थोड़ा भाव गाइडलाइन का भी है। वो घबराए नहीं, आपके साथ आपका श्रवण है ना, आपकी CLC है ना। ओके डियर, तो बहुत सारी बातें हैं। फंक्शन में आना है, किस दिन किस जिले में आपका फंक्शन है उस दिन आना है। डेढ़ से दो घंटे आपके साथ रहूंगा, बातें करेंगे। और मेरे सारे अपने, प्लीज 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 निवेदन है आपके भाई का, सारे अपने इस विजयोत्सव में, इसको नाम विजयोत्सव है, पर पुरस्कार वितरण समारोह बोल दो, चाहे विजयोत्सव बोल दो, आप सब सादर आमंत्रित। ओके, thank you, जय CLC.
CLC किसी परिचय की मोहताज नहीं है दोस्तों। CLC प्रतिभाओं को तलाश कर तराशने का काम करती है। इसी कड़ी में मैं हूं दोस्तों रणवीर जाखड़, टीम Chemistry CLC Sikar से। अपन DTSE जो आपने पेपर दिया है उसके पेपर Solution की बात कर रहे हैं। चलो कहानी स्टार्ट करते हैं। क्लास 11th का है, organic chemistry. The correct IUPAC name of the following compounds. जो अपने को कंपाउंड दे रखा है उसका IUPAC नाम अपने से पूछा गया है। तो IUPAC नाम अपने को पता है दोस्तों कि डबल बॉन्ड को फर्स्ट प्रायोरिटी दी जाती है, यानी कि अगर प्रायोरिटी की बात करें तो मेन फंक्शनल ग्रुप, उसके बाद में मल्टीपल बॉन्ड यानी कि डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, उसके बाद में सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप देखा जाता है दोस्तों। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो डबल बॉन्ड तो कह रहा है कि कहीं से भी काउंटिंग कर लो, अगर डबल बॉन्ड को 1 और 2 नंबर रिंग में आ जाता है तो फिर देखा जाता है कि सब्स्टिट्यूएंट को लेस नंबर मिलना चाहिए। तो सब्स्टिट्यूएंट को यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे आ रहा है दोस्तों, तो यहीं से काउंटिंग अपन स्टार्ट करेंगे और डबल बॉन्ड को कंटिन्यूटी में नंबर देते हैं। तो 1 2 3 4 5 6, 1 और 6 नंबर पे क्या आ रहा है दोस्तों, मिथाइल आ रहा है। तो अपन क्या यूज करेंगे, 1 6 di methyl cyclohexene, 1 6 di methyl cyclohexene. यहाँ पे हेक्सेन लिखा हुआ है, यहाँ पे हेक्सेन लिखा हुआ है, तो अपने डबल बॉन्ड के लिए ईन का यूज करते हैं। तो कौन सा आंसर हो जाएगा दोस्तों, थर्ड आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है अपने को, 52 नंबर सवाल देखिएगा।
अपने से जो दो कंपाउंड दे रखे हैं उसमें पूछा गया है कि रिलेशन क्या है। तो अब अपने को दे रखा है कि मोलिकुलर फॉर्मूला यानी कि when compound having same molecular formula but different structure, तो उसको अपन स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म में काउंट करते हैं। तो यहाँ पे बात करें तो one two three four, one two three four, four carbon, four carbon, one oxygen, one Cl, इसका मतलब मोलिकुलर फॉर्मूला सेम है बट स्ट्रक्चर डिफरेंट है। और स्ट्रक्चर कैसे डिफरेंट है दोस्तों, यहाँ पे एसिड हैलाइड फंक्शनल ग्रुप दे रखा है और यहाँ पे अपने क्या दे रखा है दोस्तों, अगर अपन बात करें तो यहाँ फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म दे रखा है या और ये कीटोनिक है और ये क्या है Cl है, सब्स्टिट्यूएंट यानी कि फंक्शनल ग्रुप डिफरेंट हो गया तो उसे अपन क्या बोल देंगे, फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स। तो आंसर अपना कौन सा आ जाएगा, एफ जी आई का आ जाएगा। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, 53 नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों, 53 नंबर सवाल, Which of the following can show chain isomerism। Chain isomerism के लिए कंडीशन होती है कि मिनिमम अपने मिनिमम फोर कार्बन रिक्वायर्ड होते हैं, यानी कि number of carbon different in main chain और साइड चेन, उसको अपन क्या बोलते हैं दोस्तों, चेन आइसोमर्स बोलते हैं। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, वन क्लोरोप्रोपेन दे रखा है, वन टू थ्री और Cl दे रखा है। तो इसमें अगर अपन Cl की पोजीशन चेंज कर सकते हैं बट इस थ्री कार्बन को अपन चेंज नहीं कर सकते, यानी कि उसका चेन में कोई चेंज नहीं कर सकते, तो ये अपना आंसर नहीं हो सकता। वन क्लोरोब्यूटेन की अगर अपन बात करें तो इसमें कितने कार्बन है दोस्तों, फोर कार्बन है और वन Cl है, इसका मतलब ये कौन सा ग्रुप है, ब्यूटाइल। ब्यूटाइल को अपन आइसोब्यूटाइल में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे अपन Cl लगा देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, number of carbon different in main chain, तो उसे क्या रिश्ता हो जाएगा दोनों का, CI का, यानी कि चेन आइसोमेरिज्म का हो जाएगा। तो ये अपना आंसर हो जाएगा। यहाँ पे टू कार्बन है दोस्तों, तो थ्री वाली भी शो नहीं कर सकती तो टू वाली कैसे कर सकती है, और यहाँ पे सिंगल है तो कौन सा आंसर हो जाएगा, second answer is correct. Next सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, 54 नंबर सवाल, तो देखिएगा क्या कह रहा है 54, 54 identify pair of metamers. Metamers किसको बोलते हैं दोस्तों, when compound having same functional group but polyvalent functional group से अटैच अल्काइल और एराइल पार्ट की नेचर कैसी होनी चाहिए, डिफरेंट होनी चाहिए, तभी वो दोस्तों क्या होगी, मेटामर्स होगी। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो ये देखो कौन सा फंक्शनल ग्रुप है, एस्टर है, और ये क्या हो गया दोस्तों, पलक झपकते ही कार्बोक्सिलिक एसिड में चेंज हो गया, तो इसका मतलब ये तो फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स हो गई, ये अपना आंसर नहीं हो सकता, उसने मेटामर्स की बात की थी। यहाँ पे देखिएगा दोस्तों क्या दे रखा है, एस्टर, और इसमें कार्बन कितने दे रखे हैं, one two three four, ester group दे रखा है। तो मेटामर्स के लिए क्या होना चाहिए, एस्ट्री फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए, बट पॉलीवेलेंट फंक्शनल ग्रुप से अटैच अल्काइल और एराइल पार्ट की नेचर डिफरेंट हो सकती है, यानी कि कार्बन के साथ में सिंगल कार्बन अटैच है, ऑक्सीजन के साथ में टू कार्बन अटैच है। यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे ऑक्सीजन के साथ में क्या हो गया, पहले टू कार्बन थे, अब सिंगल कार्बन अटैच हो गया, तो अटैच होने की नेचर डिफरेंट हो गई, इसका मतलब इन दोनों का रिश्ता आपस में क्या हो गया, मेटामर्स हो गया। ठीक है, इसकी अगर अपन बात करें तो ये क्या दे रखा है दोस्तों, ईथर दे रखा है। और इसकी बात करें तो वन टू थ्री, और इसमें कितने कार्बन दे रखे हैं, फोर कार्बन दे रखे हैं। इसका मतलब मोलिकुलर फॉर्मूला ही सेम नहीं है तो ये आइसोमर्स नहीं हो सकते दोस्तों। इन दोनों का रिश्ता तभी हो सकता है जब मोलिकुलर फॉर्मूला क्या हो, सेम हो, तभी वो आपस में आइसोमर्स हो सकते हैं। कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सेकंड आंसर। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो कौन सा है, 55 नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, बेहद ही प्यारा सा सवाल है। Consider the following two compound, अपने को जो दो कंपाउंड दे रखे हैं उनके बारे में आइडेंटिफाई करेक्ट स्टेटमेंट की बात करनी है अपने को, तो सही कथन देख लो दोस्तों। इसकी अगर अपन बात करें तो देखो बी आर दे रखा है, बी आर दे रखा है, सेम है। यहाँ पे बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, सी एच थ्री दे रखा है, और यहाँ पे क्या दे दिया, C H two C L दे दिया। इसका मतलब ये जो है वो क्या है, सी एस बी आर के सामने क्या दे रखा है आपको, सी एच थ्री दे रखा है, और यहाँ पे बी आर के सामने C H two C L दे दिया। इसका मतलब ये कोई क्या है, थ्री डी अरेंजमेंट डिफरेंट है, और थ्री डी अरेंजमेंट डिफरेंट होगा उसको अपन क्या बोलेंगे, जी आई या फिर ओ आई बोल सकते हैं। तो यहाँ पे डबल बॉन्ड रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन है, तो ये क्या है, जियोमेट्रिकल आइसोमर्स हैं दोनों। देख सकते हैं अपन, ई और जेड हो सकता है, ये नोमेनक्लेचर कर सकते हो आप, ई और जेड। फर्स्ट प्रायोरिटी किसको देते हैं, बी आर को। सेकंड प्रायोरिटी किसको देते हैं, सी एल को। इन दोनों में से फर्स्ट प्रायोरिटी इसको देंगे और सेकंड प्रायोरिटी इसको देंगे। इसका मतलब हाई प्रायोरिटी ग्रुप क्या है, अपोजिट साइड में है, तो अपन किसका इस्तेमाल करेंगे, ई का। इसकी बात करें तो फर्स्ट वन और इसको टू नंबर देंगे। किसके अकॉर्डिंग देखते हैं, सीक्वेंस रूल, सीआईपी रूल के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे बात करें तो कार्बन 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 के साथ में सी एल है तो फर्स्ट और इसको सेकंड, इसका मतलब ये कैसा हो गया दोस्तों, जेड हो गया। तो इसका मतलब सिस और ट्रांस आइसोमर्स हो गए, यानी कि एक जेड है और एक क्या है, ई है, ठीक है। तो जी आई है, ये जियोमेट्रिकल आइसोमर्स हैं। तो यहाँ देख सकते हैं जियोमेट्रिकल आइसोमर्स की फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होती हैं दोस्तों, डिफरेंट होती हैं। फिजिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट होती हैं, यानी कि बीपी, एमपी, सोल्युबिलिटी, स्टेबिलिटी, ये सब क्या होते हैं दोस्तों, डिफरेंट होते हैं। तो both have different melting point. Melting point इसके लिए क्या है दोस्तों, डिफरेंट है। ये सही बात बोल रहा है। क्या कह रहा है, सोल्युबिलिटी इन वाटर सेम है, सेम हो सकती है कि नहीं हो सकती। फिजिकल प्रॉपर्टी डिफरेंट हो गई, इसका मतलब क्या हो गया दोस्तों, बीपी, एमपी, सोल्युबिलिटी, स्टेबिलिटी क्या नहीं हो सकती, सेम नहीं हो सकती, डिफरेंट मिलेगी। तो इसका मतलब ये क्या हो गया दोस्तों, incorrect. Both are diastereomer, cis and trans is always diastereomer. Diastereomer किसको बोलते हैं दोस्तों, जिसकी फिजिकल प्रॉपर्टी डिफरेंट होती है उनको अपन क्या बोलते हैं, डायस्टीरियोमर बोलते हैं। डायस्टीरियोमर को अपन फ्रैक्शन डिस्टिलेशन से सेपरेट कर सकते हैं। इसका मतलब फर्स्ट और थर्ड आंसर आ जाएगा, यानी कि फोर्थ आंसर is correct. कौन सा आ जाएगा, चौथा आंसर आ जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, 56 नंबर सवाल।
देखिएगा दोस्तों 56 नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो विच इज इनकरेक्ट स्टेटमेंट, कौन सा कथन क्या नहीं है, सही नहीं है, यानी कि गलत है। Ethanol and dimethyl ether are functional group isomers, यानी कि जिसमें फंक्शनल ग्रुप चेंज हो जाए दोस्तों वापस में क्या होगा, एफजीआई होगा। एथेनॉल क्या होता है अपने पास, C S three, C H two और ओ एच होता है। और ईथर की अगर अपन बात करें तो क्या आ जाएगा अपने पास, सी एस थ्री ओ और C S three, methyl O methyl, single bond है दोस्तों ये। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, ये फंक्शनल ग्रुप डिफरेंट हो गया तो फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स, इसका मतलब ये करेक्ट आंसर है, ठीक है। और इसमें क्या पूछा है, इनकरेक्ट, यानी कि ये स्टेटमेंट करेक्ट है, अपने क्या पूछ रहा है, इनकरेक्ट पूछ रहा है। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया, साइनाइड, और ये क्या दे दिया, आइसोसाइनाइड। बट ये क्या दे रखा है कि टोटोमर्स है, ये टोटोमर्स नहीं हो सकते दोस्तों। टोटोमर्स किसको बोलते हैं, यानी कि when compound having different functional group due to shifting of hydrogen, hydrogen के शिफ्टिंग के कारण अगर फंक्शनल ग्रुप चेंज हो जाता है तो उसको अपन क्या बोलते हैं, टोटोमर्स बोलते हैं। क्या बोला जाता है, चलावी बोला जाता है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो सी एस थ्री की शिफ्टिंग के कारण फंक्शनल ग्रुप चेंज हो रहा है, सी एस थ्री की फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स हो गया ये, यानी कि सी एस थ्री के ग्रुप के कारण क्या हो रहा है, फंक्शनल ग्रुप चेंज हो रहा है, तो इसे अपन क्या बोलेंगे, F G I, functional group isomers बोलेंगे। तो इसका मतलब ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है दोस्तों, इनकरेक्ट पूछा था, ये इनकरेक्ट है। फिर अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, isobutyl alcohol and tertiary butyl alcohol are position isomers, ठीक है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, आइसोब्यूटाइल, आइसो कब यूज करते हैं दोस्तों, टर्मिनल एंड से सेकंड नंबर कार्बन पर सिंगल सी एस थ्री है तो अपन आइसो यूज करते हैं। ये आइसोब्यूटाइल है दोस्तों, आइसोब्यूटाइल अल्कोहल है, और इसके साथ में क्या दे दिया, टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल, ये टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल है। यहाँ पे आपने क्या यूज कर दिया, OH। तो देखिएगा पहले फर्स्ट नंबर पे OH था, अब कौन से नंबर पे आ गया, सेकंड नंबर पे, इसका मतलब आपने पोजीशन चेंज कर दी दोस्तों। तो इन दोनों का आपस में रिश्ता क्या हो गया, पीआई का। तो ये स्टेटमेंट क्या है, राइट है, इनकरेक्ट ढूंढना था। Benzyl alcohol and methoxy benzene are FGI, जी हाँ सही बात बोल रहा है। बेंजाइल अल्कोहल कौन सा होता है दोस्तों, बेंजाइल अल्कोहल ये होता है बेंजीन, यानी कि टोलुइन, टोलुइन में से सिंगल हाइड्रोजन को रिमूव करके आपने OH ऐड कर दिया तो उसे क्या बोलेंगे, बेंजाइलिक अल्कोहल। तो benzyl alcohol and methoxy benzene, methoxy benzene ये होता है दोस्तों, बेंजीन के ऊपर ओ सी एस थ्री लगा दें, जिसका प्यार से क्या बोलते हैं, एनिसोल भी बोला जाता है। तो इसका मतलब ये तो OH ग्रुप है और ये कौन सा हो गया, ओ आर ग्रुप हो गया। इसका मतलब इन दोनों का आपस में रिश्ता क्या है, alcohol and ether are F G I, functional group isomers हैं। तो इसका मतलब ये भी सही है। तो अपना आंसर कौन सा आ जाएगा, सेकंड आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करते हैं अपन, कौन सा आंसर मिला, सेकंड आंसर। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है अपने को, 57 नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, C five H ten how many terminal alkene. Terminal alkene का मतलब वन एल्कीन बनानी है आपको, क्या बनानी है, one alkene are possible with a molecular formula C five H ten. C five H ten, C five H ten के लिए सबसे पहले आप डी यू निकाल सकते हो। क्या निकाल सकते हो, डी यू। डी यू के लिए क्या होता है दोस्तों, सी एक्स और एच वाई, ये फॉर्मूला होता है, यानी कि x plus one minus y by two. तो कितना आ जाएगा दोस्तों, डी यू की अगर अपन बात करें तो एक्स प्लस वन तो कितना है, फाइव प्लस वन माइनस क्या आ जाएगा दोस्तों, टेन बाई टू। तो डी यू की बात करें तो कितना आ जाएगा दोस्तों, वन डी यू आ जाएगी। कितनी डी you, one. One D U का मतलब है इसमें वन डबल बॉन्ड हो सकता है, वन रिंग हो सकती है। तो ओनली ऑन अपने किसकी बात करनी है, टर्मिनल एल्कीन की बात करनी है, तो टर्मिनल एल्कीन अपन बना सकते हैं। तो देखिए बनाइए वन टू थ्री फोर फाइव, यही दे रखा है अपने को, यहाँ पे डबल बॉन्ड लगा दो। एक तो ये वाली एल्कीन बना सकते हो, दूसरी अपन कौन सी एल्कीन बना सकते हैं दोस्तों, वन टू थ्री फोर, यहाँ पे सी एस थ्री लगा दो, यहाँ पे सी एस थ्री लगा दो। फिर अपन सी एस थ्री की पोजीशन चेंज कर सकते हैं, वन टू थ्री और फोर कार्बन, और यहाँ पे पहले ऐड किया था, यहाँ पे सी एस थ्री ऐड कर दो, ठीक है। अब अपन क्या कर सकते हैं, देखो इन्हीं में तो छेड़छाड़ कर सकते हैं अपन। तीन कार्बन थे, तीन कार्बन का अपन क्या बना सकते हैं, प्रोपाइल और आइसोप्रोपाइल ग्रुप बनाया जा सकता है, यानी कि टोटल कितनी है, टर्मिनल एल्कीन। टर्मिनल एल्कीन का मतलब डबल बॉन्ड टर्मिनल एंड पे रहना चाहिए, यानी कि सिरे पे रहना चाहिए। तो कितनी एल्कीन का फॉर्मेशन कर सकते हैं दोस्तों, थ्री एल्कीन का फॉर्मेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सेकंड आंसर। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, 58 नंबर सवाल। 58 नंबर सवाल जीओसी का बेहद ही प्यारा सा सवाल है दोस्तों, एनसीईआरटी का। क्या कह रहा है वो, which has maximum value of Ka. Ka की अगर अपन बात करें, यानी कि Ka का मतलब क्या है, एसिडिक स्ट्रेंथ, यानी कि acid dissociation constant. Acid dissociation constant को अपन क्या बोलते हैं, Ka। तो अपने को पता है कि एसिडिक स्ट्रेंथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, माइनस वालों के, यानी कि इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप है तो वो एसिडिक स्ट्रेंथ को क्या करते हैं, इंक्रीज, और इलेक्ट्रॉन लीजिंग ग्रुप ऐड कर रखे हैं तो वो क्या कर देंगे, एसिडिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज कर देंगे। कहने का मतलब ये है कि अगर किसी के साथ, यानी कि किसी एसिड के साथ में कोई इलेक्ट्रॉन आकर्षी समूह जुड़ा हुआ है, यानी कि माइनस वाले जुड़े हुए हैं, तो वो क्या करेंगे, एसिडिक स्ट्रेंथ को बढ़ाएंगे, और अगर प्लस वाले जुड़े हुए हैं तो वो एसिडिक स्ट्रेंथ को क्या कर देंगे, घटाएंगे। तो देखते हैं के ए की वैल्यू अधिकतम पूछी गई है, यानी कि मैक्सिमम वैल्यू पूछी गई है। तो यहाँ पे NO2, NO2 का कौन सा इफेक्ट होता है दोस्तों, माइनस आई। Cl का भी कौन सा इफेक्ट है, माइनस आई।
और सी एस थ्री का कौन सा इफेक्ट है इसका? प्लस आई है। और सी एन का कौन सा इफेक्ट है दोस्तों? माइनस आई है। माइनस आई सबसे ज्यादा किसका होता है अगर अपन बात करें इन तीनों में तो एन ओ टू के, उसके बाद में सी एन का, उसके बाद में हेलोजन का नंबर आता है दोस्तों। तो एन ओ टू का माइनस आई सबसे ज्यादा है, इसका मतलब ये स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों? फर्स्ट आंसर की ओर इशारा हुआ। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, 59 नंबर सवाल। 59 नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, which compound show hyper conjugation. Hyper conjugation की अगर अपन बात करें तो किसके कारण, यानी कि सी एच बॉन्ड के कारण होता है। किसके कारण होता है भला? सी एच बॉन्ड पार्टिसिपेट करता है। किस किस में हो सकता है, यानी कि सिग्मा बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या होना चाहिए भला, पाई बॉन्ड हो सकता है, यानी कि एल्कीन में हाइपर कॉन्जुगेशन हो सकता है। ये जो सिग्मा बॉन्ड है वो कौन सा बॉन्ड होता है, सी एच बॉन्ड। ये कौन सा होना चाहिए, एस पी थ्री वाला होना चाहिए। ठीक है, और सिग्मा बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या हो सकता है दोस्तों, पॉजिटिव चार्ज, यानी कि इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन, किसी भी कार्बोकैटायन में हाइपर कॉन्जुगेशन पॉसिबल है। फिर अगर अपन बात करें तो कंडीशन अप्लाई कि क्या होना चाहिए, अल्फा हाइड्रोजन परसेंट होना चाहिए। फ्री रेडिकल यानी कि अनपेड इलेक्ट्रॉन किसी के पास है, यानी कि फ्री रेडिकल में हाइपर कॉन्जुगेशन शो हो सकता है। तो कार्ब एनायन में नहीं हो सकता दोस्तों, इसका ऑक्टेट कंप्लीट है, तो इसका मतलब ये हाइपर कॉन्जुगेशन शो नहीं कर सकता। इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन है बट ये अल्फा, अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए था, अल्फा कार्बन है बट अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, तो ये भी हाइपर कॉन्जुगेशन शो नहीं कर सकता। इसकी अगर अपन बात करें तो अनपेड इलेक्ट्रॉन दे रखा है दोस्तों, देख सकते हैं, और इसके पास अल्फा हाइड्रोजन। अब अल्फा हाइड्रोजन किसको बोलते हैं, डबल बॉन्ड का ठीक पड़ोसी कार्बन अल्फा कार्बन होता है, उससे अटैच हाइड्रोजन अल्फा हाइड्रोजन होंगे। कार्बोकैटायन का ठीक पड़ोसी कार्बन क्या होता है भला, अल्फा कार्बन होता है, उससे अटैच हाइड्रोजन अल्फा हाइड्रोजन होंगे। ठीक है, और फ्री रेडिकल का ठीक पड़ोसी कार्बन यानी कि फ्री रेडिकल का ठीक पड़ोसी कार्बन क्या होता है, अल्फा, और ये कार्बन कौन सा है, बीटा। तो अल्फा वाला पार्टिसिपेट करता है, अल्फा वाला कार्बन क्या होना चाहिए, एस पी थ्री, और उसके पास क्या होना चाहिए दोस्तों, हाइड्रोजन होना चाहिए। हाइड्रोजन के कारण हाइपर कॉन्जुगेशन है, सिग्मा और अनपेड इलेक्ट्रॉन में हाइपर कॉन्जुगेशन होगा, इसका मतलब ये हाइपर कॉन्जुगेशन शो कर रहा है। कार्बेनाइन शो नहीं कर सकता दोस्तों, तो कौन सा आंसर आ जाएगा अपना, थर्ड आंसर की ओर इशारा हुआ। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें दोस्तों तो क्या दे रखा है, सिक्स जीरो नंबर सवाल। देखिएगा सिक्स जीरो नंबर सवाल अपने से कहा गया है कि in which compound resonance is not possible. कौन सी ऐसी स्ट्रक्चर है जिसमें रेजोनेंस पॉसिबल नहीं है दोस्तों। अब रेजोनेंस किसको बोलते हैं, पाई बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या होना चाहिए दोस्तों, पाई बॉन्ड होना चाहिए, यानी कि पाई सिग्मा पाई उसको कॉन्जुगेशन बोलेंगे। पाई बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या होना चाहिए, पाई बॉन्ड, उसको अपन क्या बोलते हैं, कॉन्जुगेशन, यानी कि रेजोनेंस। पाई बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या होना चाहिए दोस्तों, पॉजिटिव चार्ज। पाई बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या होना चाहिए दोस्तों, नेगेटिव चार्ज। पाई बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या होना चाहिए दोस्तों, अनपेड इलेक्ट्रॉन।
पाई बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या होना चाहिए दोस्तों, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। क्या होना चाहिए, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। और लास्ट में अगर अपन बात करें तो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन और उसके साथ में क्या होना चाहिए, वेकेंट ऑर्बिटल है, वेकेंट ऑर्बिटल है तो दोस्तों क्या होगा इसमें, रेजोनेंस पॉसिबल होगा। ये वेकेंट ऑर्बिटल वाला सिस्टम क्या कहलाता है दोस्तों, बीवी मिलना कहलाता है, यानी कि बैक बॉन्डिंग कहलाती है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो देखो इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के रूल भी हैं, रूल आपको पता होना चाहिए, यानी कि more than eight electron is not possible in second period elements, यानी कि दूसरे आवर्त के एलिमेंट्स के पास आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं होने चाहिए। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है दोस्तों, देखो नाइट्रोजन ने कितने बॉन्ड बना रखे हैं, फोर बॉन्ड बना रखे हैं और उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, यानी कि एट इलेक्ट्रॉन कंप्लीट है। अब देखो पाई सिग्मा पॉजिटिव चार्ज, अगर इसकी माने तो पाई सिग्मा पॉजिटिव चार्ज, तो ये कॉन्जुगेशन कर सकता है, बट जैसे ही आपने कॉन्जुगेशन करवा दिया तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, सी एच, ये बॉन्ड इधर चला गया, इधर चला गया, तो अपने पास क्या आ जाएगा देखो सी एच और सी एच, यहाँ पे एन सी एस थ्री और इसके ऊपर क्या आ जाएगा दोस्तों, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। अब इसका पॉजिटिव चार्ज खत्म हो गया तो नाइट्रोजन ने देखो कितने बॉन्ड बना लिए दोस्तों, फाइव बॉन्ड बना लिए और फाइव बॉन्ड हो गए, इसका मतलब एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, टेन इलेक्ट्रॉन। क्या नाइट्रोजन सेकंड पीरियड का है? यस है। तो क्या ये टेन इलेक्ट्रॉन रख सकता है? नहीं रख सकता दोस्तों, more than eight electron is not possible in second period elements. तो इसका मतलब ये इसकी रेजोनेंट नहीं बनाई जा सकती, यानी कि इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर पॉसिबल नहीं है। यहां पे बात करें तो फास्फोरस, फास्फोरस के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है दोस्तों, लेकिन फास्फोरस के पास वेकेंट डी ऑर्बिटल है, तो इसके पास वेकेंट ऑर्बिटल है, ये क्या कर सकता है दोस्तों, कॉन्जुगेशन कर सकता है, तो इसमें पॉसिबल है। इसमें बी की बात करें तो दोस्तों इसके पास वेकेंट पी ऑर्बिटल है, कौन सा ऑर्बिटल है, पी वेकेंट ऑर्बिटल है, इसका मतलब इसमें भी कॉन्जुगेशन हो सकता है, और ये तो है ही कॉन्जुगेशन पाई सिग्मा पाई, तो इसका मतलब किसमें कॉन्जुगेशन पॉसिबल नहीं है दोस्तों, फर्स्ट में कॉन्जुगेशन पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है, सिक्सटी वन नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों, सिक्सटी वन नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो वन मोल ब्यूट टू इन दे रखी है। ओजोनोलाइसिस का बेहद ही प्यारा सा सवाल है एनसीईआरटी का। But two ene, but two ene का मतलब क्या हो गया दोस्तों, C S three C H double bond C H और सी एस थ्री, इसका ओजोनोलाइसिस करवा दो दोस्तों। क्या करवाना है, जिंक और जिंक के साथ में क्या दे रखा है, वाटर, यानी कि रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस करवाना है। और रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस किसका काम करता है दोस्तों, डबल बॉन्ड को ब्रेक कर तो पहले ओजोनाइड बनाएगा, ओजोनाइड क्या हो जाएगा, जिंक और H2O की प्रेजेंस में हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा और किसमें चेंज हो जाएगा दोस्तों, एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यानी कि अपने को क्या मिल जाएगा, C S three C H O, ये बन जाएगा दोस्तों एल्डिहाइड। कौन सा है ये, एसिटल्डिहाइड। कितने मोल मिलेंगे दोस्तों, दो मोल मिल जाएंगे, यानी कि टू मोल एल्डिहाइड। तो यहाँ वन मोल दे रखा है, यहाँ टू मोल दे रखा है, तो कौन सा आंसर आ जाएगा अपना, थर्ड आंसर हुआ। ठीक है, चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा है अपने सिक्सटी टू नंबर सवाल।
62 नंबर सवाल बिल्कुल आसान सा सवाल है दोस्तों। ये ऐसा सवाल है जो इस बार NEET में भी आया था 2021 में, आपने देखा होगा सवाल, यानी कि कौन सी रिएक्शन है ये। इस रिएक्शन की अगर अपन बात करें तो डी कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन है। D carboxylation reaction soda lime की प्रेजेंस में किसमें कन्वर्ट हो जाती हैं, यानी कि sodium salt of carboxylic acid को सोडा लाइम की प्रेजेंस में हीट करते हैं तो वो किसमें चेंज हो जाती हैं, एल्केन में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो देखिएगा दोस्तों क्या दे रखा है अपने को, ये दे रखा है C S three, C H two और सी डबल ओ और sodium salt of propionic acid दे रखा है, ये दे रखा है। तो प्रोपियोनिक एसिड का सोडियम सोल्ट है ये, यानी कि इसका नेम क्या हो गया दोस्तों, सोडियम प्रोपियोनेट। तो सोडियम प्रोपियोनेट में अपन क्या करवा रहे हैं, soda lime N A O H plus C A O, क्या बोला जाता है इसको, सोडा लाइम की प्रेजेंस में अगर अपन इसको हीट कर देते हैं दोस्तों तो क्या बनता है, CO2 release हो जाती है और सी एस थ्री रेडिकल बनेंगे। C S three radical, C S three क्या मिलता है इसमें, कार्बेनाइन का फॉर्मेशन होता है और कार्बेनाइन हाइड्रोजन को ऐड करके क्या बना देता है, इथेन का फॉर्मेशन कर देगा दोस्तों। और इलेक्ट्रोलाइसिस, एक कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस होती है उसमें रेडिकल का फॉर्मेशन होता है और डीकार्बोक्सिलेशन की बात करें तो उसमें इंटरमीडिएट कार्बेनाइन का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ कार्बेनाइन मिलेगा। तो इस रिएक्शन से अपन क्या कर सकते हैं, डीकार्बोक्सिलेशन से सी एच फोर का फॉर्मेशन भी कर सकते हैं, बट कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस से सी एच फोर का फॉर्मेशन पॉसिबल नहीं है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, इथेन का फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों। क्या बन जाएगा, इथेन। यानी कि इसमें क्या बनता है दोस्तों, सी ओ टू रिमूव होती है और साथ में क्या होता है, एन ए ओ एच भी मिलता है और साथ में एच टू भी रिमूव होती है। यानी कि ये कहानी किस पे है दोस्तों, एनोड पे, और ये किस पे कहानी है, एच टू कैथोड पे। ठीक है, जैसे जैसे रिएक्शन फॉरवर्ड की ओर यानी कि क्या जाएगी दोस्तों, बैकवर्ड से फॉरवर्ड की ओर मूव होती है तो सॉल्यूशन में पीएच इंक्रीज होती है, यानी कि NaOH का फॉर्मेशन हो रहा है, इसका मतलब सॉल्यूशन की पीएच इंक्रीज हो जाएगी। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, 63 नंबर सवाल। देखिएगा दोस्तों 63 नंबर सवाल बेहद ही प्यारा सा सवाल है। क्या दे रखा है, H B R peroxide. H B R peroxide की अगर अपन बात करें तो ये भी 2021 में ऐसा सवाल मिला था अपने को, ये नहीं था लेकिन ऐसा सवाल आया था कि एच बी आर पेरोक्साइड की प्रेजेंस में क्या करता है दोस्तों, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग एच बी आर का एडिशन होता है। एच बी आर के दोनों प्रोसेस कैसे होते हैं, एक्सोथर्मिक होते हैं, इसलिए ओनली एच बी आर ही पेरोक्साइड इफेक्ट शो करता है, खरास इफेक्ट शो करता है। एंटी मार्कोनिकॉफ यानी कि आंटी को मार्कोनिखाऊं, एक तो होता है मार्कोनिकॉफ यानी कि मार्कोनिखाऊं और एक एंटी मार्कोनिकॉफ यानी कि आंटी को मार्कोनिखाऊं। इसमें क्या होता है दोस्तों, पहले बी आर का एडिशन होता है यानी कि बी आर रेडिकल अटैच होगा, बी आर रेडिकल अटैच होगा तो दोस्तों मोर स्टेबल फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन हो जाता है, यानी कि 3 डिग्री फ्री रेडिकल मोर स्टेबल है। तो यहाँ पे बाद में क्या जुड़ेगा दोस्तों, एच। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, देख लो, जिसमें बी आर कौन सा हो, जहां क्राउडिंग मिनिमम हो, तो कौन सा आ जाएगा दोस्तों, सेकेंड। ठीक है, नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बढ़े तो अपने को कौन सा सवाल दे रखा है, 64 नंबर सवाल।
64 नंबर सवाल अपने को क्या दे रखा है, कंसंट्रेट H2SO4 यानी कि अल्कोहल की रिएक्शन है दोस्तों, एल्कीन के प्रिपरेशन के लिए यूज करते हैं, यानी कि डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल, अल्कोहलों का निर्जलीकरण, अल्कोहलों का निर्जलीकरण जो अपने को रिएक्शन दे रखी है दोस्तों। सबसे पहले क्या होगा, कंसंट्रेट H2SO4 H positive देगा, यानी कि एसिडिक है, ये अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या कर देगा दोस्तों, डोनेट कर देगा, यानी कि अपना lone pair of electron H positive पे लौटा देगा। जैसे ही इसने अपना lone pair of electron H positive पे लौटाया तो क्या बन जाएगा, C S three, C S three, C H और सी एस थ्री। यहाँ पे अपने क्या आ जाएगा, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के ऊपर क्या आ गया दोस्तों, पॉजिटिव चार्ज। मोरियन एटम अपने आप के ऊपर पॉजिटिव चार्ज बर्दाश्त नहीं कर सकता, यानी कि ज्यादा ताकतवर है तो ये अपने ऊपर घाटा सहन नहीं कर सकता। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, हड़बड़ाहट में इलेक्ट्रॉन खींचेगा। अब किससे खींचेगा, कार्बन से। कार्बन से जैसे ये इलेक्ट्रॉन लेगा तो दोस्तों H2O release हो जाएगा और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो जाएगा। अब जिस भी रिएक्शन में इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता है उसमें रीअरेंजमेंट पॉसिबल होता है दोस्तों। क्या हो जाएगा, ये क्या है, 2 डिग्री इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन मिला है, लेकिन पड़ोसी क्या बन सकता है, 3 डिग्री में कन्वर्ट हो सकता है, तो H migrate हो जाएगा। जैसे ही अपन H migrate कराएंगे दोस्तों तो क्या मिल जाएगा अपने को, 3 डिग्री इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो जाएगा। इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया दोस्तों। अब यहां से H release करना है आपको। अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप यहां से अल्फा हाइड्रोजन रिमूव कर सकते हो, ये और ये एक जैसे हैं दोनों, ये वाला हाइड्रोजन रिमूव कर सकते हो, तो वो एल्कीन बनाएंगे जो मोर स्टेबल होगी, यानी कि अपने क्या बना सकते हैं, C S three C, C S three double bond C H और सी एस थ्री। एक तो आप ये एल्कीन बना सकते हो और दूसरी टर्मिनल एल्कीन का फॉर्मेशन कर सकते हो, C S three C H two C S three. इनमें से मोर स्टेबल कौन है, जिसके पास नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा है। तो जिसके पास नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा होंगे दोस्तों वो एल्कीन क्या होगी, मोर स्टेबल होगी। तो देख लो कौन सी है मोर स्टेबल, ठीक है। मेजर प्रोडक्ट पूछा गया है तो मेजर प्रोडक्ट सेजेफ एल्कीन के अकॉर्डिंग मेजर प्रोडक्ट बनेगा दोस्तों, जिसके ऊपर मोर एल्काइलेटेड ग्रुप यानी कि मोर अल्फा एच प्रेजेंट होते हैं उसको अपन क्या बोलते हैं, सेजेफ एल्कीन बोलते हैं। और जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन मिनिमम होते हैं यानी कि एल्काइलेटेड ग्रुप मिनिमम होते हैं उसको अपन होपमन एल्कीन में काउंट करते हैं। तो कौन सा आ जाएगा दोस्तों मेजर प्रोडक्ट अपना सेजेफ एल्कीन, यानी कि जो मोस्ट स्टेबल है। कौन सा आंसर मिला अपने को, थर्ड। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो 65 नंबर सवाल, बेहद ही प्यारा सा सवाल है दोस्तों। एसिटलीन के प्रिपरेशन के लिए यूज करेंगे अपन कि किससे अपन एसिटलीन का फॉर्मेशन कर सकते हैं। तो ये दे रखा है दोस्तों क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म को एजी यानी कि क्लोरोफॉर्म की रिएक्शन अपन एजी के साथ करवा दें दोस्तों तो एजी किसका काम करती हैं दोस्तों? हेलोजन के साथ भाई बहन का रिश्ता प्रदर्शित करती हैं, यानी कि एजी हेलोजन को ले जाने का काम करती है। तो क्या मिल जाएगा दोस्तों? AgCl remove हो जाएगा और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा? एसिटिलीन का फॉर्मेशन हो जाएगा। यानी कि आप क्या लोगे, क्लोरोफॉर्म आपको दे रखा है और सिक्स मोल एजी के और क्लोरोफॉर्म के टू मोल Cl3 और CH, तो ये रिमूव हो जाएगा और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा? CH triple bond CH। इसको अपन क्या बोलते हैं? एसिटिलीन बोला जाता है, यानी कि इथाइन का फॉर्मेशन हो गया। फिर अगर अपन बात करें दूसरे की, दूसरा अपने को क्या दे रखा है दोस्तों? दूसरा दे रखा है कैल्शियम कार्बाइड। एनसीईआरटी की ये फर्स्ट रिएक्शन है जिससे अपन कैल्शियम कार्बाइड से एल्काइन का फॉर्मेशन कर सकते हैं। तो अपने को पता है कि कैल्शियम, कैल्शियम क्या शो करता है दोस्तों? कैल्शियम प्लस टू शो करता है और ये प्लस टू है तो इसका मतलब कार्बन टू के ऊपर क्या आ जाएगा? माइनस टू आ जाएगा। अब इसका हाइड्रोलाइसिस करवा रहे हैं तो H positive और OH नेगेटिव। अब नेगेटिव वाले के पास पॉजिटिव वाला और पॉजिटिव वाले के पास नेगेटिव वाला, तो इसके पास क्या आ जाएगा? H, तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? C2H2 में कन्वर्ट हो जाएगा। और C2H2 क्या होती है दोस्तों? एसिटिलीन होती है। तो इसका मतलब इससे अपन एसिटिलीन बना सकते हैं, इससे अपन एसिटिलीन बना सकते हैं। और जिंक के साथ अगर क्या दे रखा है, जेमिनल है या विसिनल है? विसिनल डाईहेलाइड दे रखा है, तो विसिनल डाईहेलाइड को जिंक डस्ट की प्रेजेंस में हीट करते हैं तो क्या बन जाता है दोस्तों? ZnBr2 और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा? एथिलीन, एथिलीन यानी कि एथीन का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो अपने को क्या चाहिए थी? एसिटिलीन। तो फर्स्ट और सेकंड आंसर आ जाएगा, यानी कि फोर्थ आंसर की ओर इशारा हुआ। ठीक है, चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है अपने को? सवाल नंबर 66, 66 अपने को दे रखा है दोस्तों। एल्कीन की रिएक्शन है ये हाइड्रोकार्बन की बेहद ही प्यारी सी। तो एल्कीन की Br2 और CCl4 अपने को पता है दोस्तों किसका काम करती हैं, ये अनसेचुरेटेड टेस्ट शो करती हैं, यानी कि ये कौन सा कलर होता है? रेडिश ब्राउन कलर होता है, यानी कि ब्राउन कलर एल्कीन और एल्काइन के कांटेक्ट में आते ही डीकलर्ड हो जाती हैं, इसका मतलब ये अनसेचुरेटेड टेस्ट शो करती हैं। तो Br2 के साथ में रिएक्शन करवा दो दोस्तों, अपने को क्या दे रखा है? Br दे रखा है, Br Br, इसके ऊपर पार्शियली पॉजिटिव चार्ज, इसके ऊपर partially negative charge, induce charge आएगा। क्यों? क्योंकि किसी को देखकर ये खुद क्या हो जाएगा? इंड्यूस हो जाएगा, यानी कि प्रेरित हो जाएगा, तो प्रेरित वाला चार्ज आता है। तो ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसके ऊपर टक्कर जाएगी और ये अपने इलेक्ट्रॉन लेकर रिमूव हुआ, तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों? जैसे ही इसने यहाँ पे OH दे रखा है और यहाँ पे डबल बॉन्ड, अब डबल बॉन्ड न्यूक्लियोफाइल का काम किया है, किसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा दोस्तों? Br के ऊपर। किसका फॉर्मेशन हो गया? साइक्लिक ब्रोमोनियम आयन, यानी कि three member ring non classical carbocation का फॉर्मेशन हो गया। नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन किसको बोलते हैं? जिसमें कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज नहीं होता, किसी और के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, यानी कि रीअरेंजमेंट पॉसिबल नहीं होता।
अब इसमें देखो ये लिविंग ग्रुप की काम कर रहा है, यानी कि थ्री मेंबर रिंग बनी है, लिस्ट स्टेबल है, और ये OH दे रखा है, और OH किसका काम करता है दोस्तों, न्यूक्लियोफाइल का। तो ये अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इस पे लुटा देगा। अब कहां पे लुटाएगा दोस्तों, जहां पे क्राउडिंग ज्यादा होगी वहीं पे अटैक करेगा, ठीक है। तो इसका रूल है कि कहां पे, जहां पे ऐसा स्टेबल, मोर स्टेबल कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता हुआ हो कि ये इलेक्ट्रॉन इधर जा सकता है, इधर जा सकता है, इसके ऊपर पॉजिटिव आएगा अगर ये इधर गया तो, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा इधर गया तो। अब पॉजिटिव चार्ज मोर स्टेबल कौन सा हो सकता है, वन डिग्री या टू डिग्री, टू डिग्री, इसलिए OH अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन किसको देगा, जहां क्राउडिंग ज्यादा होगी, तो ये इधर चला जाएगा। तो जैसे ही आपने इसको बनाया तो क्या बन जाएगा, वन टू थ्री फोर, फोर तो कार्बन है दोस्तों और एक ऑक्सीजन आ गया, तो फाइव मेंबर रिंग का फॉर्मेशन हो गया। देख लो क्या मिल जाएगा, फाइव मेंबर रिंग। अब यहां से अटैच हुआ है, वहां पे कार्बन है और कार्बन के पास क्या है, बी आर। अब इसके पास क्या है दोस्तों, एच, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, ये मिला ना। अब कौन करेगा दोस्तों, बी आर नेगेटिव आएगा कि मैं किसके ऊपर अटैक करूं। अक्सर क्या होता है कि एल्कीन के ऊपर बी आर का पहले एडिशन, उसके बाद में बी आर, दूसरा न्यूक्लियोफाइल एंटी एडिशन करता है। तो यहां पे तो OH ने कर गया, तो बाजी कोई और मार गया, तो यहां पे बी आर नेगेटिव अब क्या करेगा, इस एसिडिक हाइड्रोजन के ऊपर अटैक कर देगा। तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, ये बन जाएगा अपने पास, देख लो कौन सा आंसर मिला, फाइव मेंबर रिंग, यानी कि फोर्थ आंसर की ओर इशारा हुआ, ठीक है। तो ये अपने आंसर आ गया। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो सवाल कौन सा दे रखा है, सिक्सटी सेवन नंबर सवाल। ये अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, एरोमेटिजेशन का सवाल दे रखा है, यानी कि एन हेप्टेन दे रखा है। एन हेप्टेन को C R two O three A L two O three की की प्रेजेंस में हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर में क्या हो जाता है दोस्तों, एरोमेटिजेशन हो जाता है, यानी कि सिक्स कार्बन, सिक्स से अगर कम है तो इसका मतलब उसमें क्रैकिंग हो जाती है, और सिक्स या फिर सिक्स से ज्यादा कार्बन है तो उसमें एरोमेटिजेशन हो जाता है, यानी कि एरोमेटिक कंपाउंड का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अपने को क्या दे रखा है, one two three four five six seven carbon दे रखे हैं, यानी कि एन हेप्टेन का मतलब क्या हो गया, एक स्ट्रेट चेन, यानी कि सीधी सादी भोली भाली। इसको अपन क्या कर देंगे, हाई टेम्परेचर पर C R two O three और A L two O three की प्रेजेंस में अगर अपन हीट कर देते हैं तो क्या हो जाता है दोस्तों, हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर का सहारा लिया जाता है। हीट करेंगे तो दोस्तों डीहाइड्रोजिनेशन हो जाएगा और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, बेंजीन का। बेंजीन कैसी होती है दोस्तों, मोर स्टेबल। अब इसमें सिक्स कार्बन है तो बेंजीन बनेंगे, सात है तो सात निभाना साथिया के लिए क्या आ जाएगा दोस्तों, सी एस थ्री, और इसका नाम क्या होता है, मिथाइल बेंजीन, जिसको प्यार से अपन क्या बोलते हैं दोस्तों, टोलुइन बोला जाता है। तो अपना कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकंड आंसर। कौन सा आंसर मिल जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है अपने को, ये थे दोस्तों अपना पेपर Solution. तो मस्त रहें, स्वस्थ रहें, जुड़ें CLC के साथ, पेपर दें।
नमस्कार, जय CLC. मैं Om Prakash Saran, faculty of chemistry, team CLC Sikar. DTSE 2022 में आपका स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आपका पेपर अच्छा हुआ होगा। तो मैं फिजिकल वाला जो पोर्शन है 11th Class का, वो मैं आपको डिस्कस कराऊंगा। तो क्वेश्चन नंबर देखो 68 आपको क्या बोल रहा है। क्वेश्चन नंबर 68 में क्या है, the number of neutron in 5 gram of D2O। D2O में जो ड्यूटेरियम है उसको किससे रिप्रेजेंट करेंगे, वन एच टू से, जिसका मास कितना होगा, 2 होगा। तो सबसे पहले इसका अपन मोलर मास कैलकुलेट कर लेते हैं क्योंकि इसकी रिक्वायरमेंट होगी। तो इसका जो मोलर मास है वो क्या होगा, 2 इंटू टू प्लस सिक्सटीन, तो ये कितना हो जाएगा, 20 ग्राम पर मोल आ जाएगा। ये इसका मोलर मास आ जाएगा किसका, डी टू ओ का। आपको क्या कैलकुलेट करनी है, आपको न्यूट्रॉन्स कैलकुलेट करने हैं। तो डी टू ओ में कितने न्यूट्रॉन्स होते हैं, एक ड्यूटेरियम में कितना न्यूट्रॉन्स हुआ, 1 न्यूट्रॉन्स मास नंबर माइनस का एटॉमिक नंबर, 2 माइनस 1 कितना हो गया, 1 हो गया। तो दो ड्यूटेरियम में 2 न्यूट्रॉन प्लस ऑक्सीजन में कितने होंगे, 8, तो टोटल कितने होंगे, 10 न्यूट्रॉन्स हो गए। अब इसका अपन कैलकुलेट करते हैं मोलर मास, क्योंकि नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कैलकुलेट करने के लिए number of neutrons in 5 gram D two O, तो आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा सबसे पहले न्यूट्रॉन। तो न्यूट्रॉन आपने कैलकुलेट कर लिए कितने, 10 इंटू मोल इंटू एन ए। तो अपन मोल कैलकुलेट करते हैं, तो मोल इक्वल टू होता है mass upon molar mass. Mass कितना दे रखा है इसका, 5 ग्राम, और मोलर मास कितना दे रखा है, 20। तो आपके पास 1/4 मोल आ जाएगा उसका। तो मोल कितना आएगा, 1/4, और न्यूट्रॉन्स कितने, 10, तो 10 into one by four into N A. N A is the Avogadro number. तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने आएंगे, 2.5 एन ए। एन ए की फॉर्म में आपको आंसर बताना है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, second option is correct. Next question, question number 69। 69 number question में क्या है, 3.0 molal sodium hydroxide solution has a density. Sodium hydroxide solution क्या होगा, NaOH, जिसका मोलर मास कितना होता है, 40 ग्राम पर मोल, जिसकी डेंसिटी आपको दे रखी है 1.11 ग्राम पर CC. The molarity of this solution, यानी विलयन की आपको मोलरता कैलकुलेट करनी है। तो देखो मोलैलिटी आपको दे रखी है, डेंसिटी दे रखी है और मोलैरिटी आपको फाइंड आउट करनी है। तो इनमें रिलेशन होता है molality small m equal to thousand M upon thousand D minus का M M A. M A क्या है? मोलर मास ऑफ सोल्यूट। ये क्या है? सोल्यूट का मोलर मास है, मोलर मास ऑफ सोल्यूट। और सोल्यूट का मोलर मास कितना ले लिया आपने? 40 ले लिया। और तो आप वैल्यू पुट करें यहाँ पे, तो मोलरिटी कितनी देर की? 3 इक्वल टू 1000 इंटू एम अपॉन नीचे क्या आ जाएगा 1000 इंटू डेंसिटी आपको दे रखी 1.11 माइनस का एम और एम ए की वैल्यू कितनी दे रखी है 40। इसको आप सोल्व करोगे तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, तो 3 को इससे मल्टीप्लाई करो आप तो ये आएगा 3330 माइनस का 120 एम और इक्वल टू 1000 एम। इसको आप इधर रिप्लेस करोगे तो आपके पास फाइनल जो मोलरिटी है वो क्या आएगी, 3330 अपॉन 1120। तो इसको आप सोल्व करोगे तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, 2.97 के अराउंड आएगी। एग्जैक्टली 3 टाइम्स तो जाएगा नहीं ना हो रहा, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी 2.9732, यानी कौन सा ऑप्शन है, fourth option is correct. Next question, question number 70। First, second, third are three isotherm respectively at T1, T2 and T3 temperature will be the in order। यानी आपको टेम्परेचर का ऑर्डर कैलकुलेट करना है। प्रेशर और वॉल्यूम के बीच में ग्राफ प्लॉट किया गया है। तो आप ऐसे क्वेश्चन को कैसे हैंडल करोगे, एक वर्टिकल लाइन खींच लो, या तो प्रेशर की तरफ या वॉल्यूम की तरफ। तो मैंने वॉल्यूम की तरफ एक वर्टिकल लाइन खींच दी और इस लाइन पे वॉल्यूम क्या होगा, इस लाइन पे वॉल्यूम जो होगा वो क्या होगा, कॉन्स्टेंट होगा। और आइडियल गैस इक्वेशन से आप P प्रोपोर्शनल T को रिप्रेजेंट कर सकते हो। तो देखो वाई एक्सिस पे क्या प्रेशर है, इस पॉइंट पे प्रेशर सबसे ज्यादा होगा, इस प्रेशर पे प्रेशर P1 होगा, इस लाइन पे प्रेशर P2 होगा, इस लाइन पे प्रेशर P3 होगा। तो सबसे ज्यादा प्रेशर ये है, तो प्रेशर का ऑर्डर क्या हो गया, P1, P2 और P3। जिसका प्रेशर ज्यादा होगा उसका टेम्परेचर भी क्या होगा, ज्यादा होगा। तो T1 then T2 और सबसे कम टेम्परेचर किसका होगा, T3 का होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही है, third option is correct. Next question, question number 71, equivalent mass of oxidizing agent in the reaction. इस रिएक्शन में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का आपको इक्विवेलेंट मास कैलकुलेट करना है। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है, यहाँ पे सल्फर है वो अपनी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में प्लस फोर, यहाँ पे सल्फर लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में माइनस टू हो रही है। वैसे सल्फर की हायर ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स होती है। तो देखो प्लस फोर से किसमें जा रहा है, ये जीरो में जा रहा है, और तो इसका क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। और जिस रिएक्शन में रिडक्शन होता है उसका रिएक्टेंट हमेशा क्या होता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो SO2 यहाँ पे क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, एंड H2S यहाँ पे क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट है। अपने को तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का इक्विवेलेंट मास कैलकुलेट करना है, तो equivalent mass is equal to क्या हो जाएगा, इसका मोलर मास और SO2 का मोलर मास कितना होगा, 32 अपॉन इसका वैलेंसी फैक्टर। तो केमिकल रिएक्शन में नंबर ऑफ जो ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन होते हैं वही उसका क्या होता है, वैलेंसी फैक्टर। तो ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 4, तो ये किसके इक्वल आ जाएगा, 16 के इक्वल हो जाएगा। It means second option is correct. Next question number 72। 72 क्या है, the following set of quantum number represent 4 electron in an atom, यानी कि 4 इलेक्ट्रॉन एक एटम में दे रखे हैं, जिसमें आपको n यानी प्रिंसिपल क्वांटम नंबर और l azimuthal quantum number की वैल्यू दे रखी है। एनर्जी का इंक्रीजिंग ऑर्डर आपको निकालना है, यानी n प्लस एल रूल के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, इसकी एनर्जी फाइंड आउट करनी है। तो जिसमें n प्लस एल की वैल्यू ज्यादा होगी उसकी एनर्जी क्या होगी, ज्यादा होगी, एनर्जी ज्यादा होगी। जिसमें n प्लस एल का जो एडिशन है वो क्या होगा, ज्यादा होगा। अगर n की n प्लस एल की वैल्यू सेम है, n प्लस एल की एडिशन जो सेम है, देन आप क्या करोगे, जिसमें n की वैल्यू ज्यादा होगी उसकी एनर्जी क्या होगी, उसकी एनर्जी ज्यादा होगी। अब अपन n प्लस एल का एडिशन करते हैं तो n प्लस एल यहाँ पे कितना आएगा, 5, यहाँ पे 5, यहाँ पे 4 और यहाँ पे भी 4। तो आपको देखना है कि n प्लस एल की वैल्यू सबसे ज्यादा इन दोनों में है, लेकिन इनमें सेम भी है। तो जिसमें n की वैल्यू ज्यादा है, इसमें n की वैल्यू ज्यादा है, इसमें n की वैल्यू कम है, तो इन दोनों में फर्स्ट की एनर्जी ज्यादा होगी, तो फर्स्ट की एनर्जी क्या होगी, ज्यादा होगी। देन, देन होगी थर्ड की। उसके बाद में इन दोनों में अपन चेक करते हैं तो इसमें n की वैल्यू ज्यादा है तो सेकंड की एनर्जी क्या होगी, ज्यादा होगी, और सबसे कम किसकी होगी, फोर्थ की एनर्जी होगी। तो ये इनकी एनर्जी का इंक्रीजिंग ऑर्डर आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, first option is correct. Next question 73, in which of the following KP is less than KC. निम्न में से कौन किसमें केपी का मान केसी से कम है, यानी कि we know that केपी बराबर केसी आरटी की पावर डेल्टा एन, ये रिलेशन होता है केपी और केसी के अंदर। डेल्टा एन यहाँ पे क्या है, mole of gases product, mole of gas product minus mole of gas reactant, mole of gas reactant, ठीक है। अब देखो डेल्टा एन की वैल्यू अपन चेक करते हैं, और डेल्टा एन की वैल्यू अगर एक से ग्रेटर देन है, यानी डेल्टा एन की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, तो केपी की वैल्यू हमेशा ज्यादा होगी किससे, केसी से। और डेल्टा एन की वैल्यू अगर लेस देन जीरो है तो केपी लेस देन होगा किससे, केसी से। ये आपको चेक करना हो रहा है। तो डेल्टा एन की वैल्यू चेक करते हैं तो फर्स्ट में क्या आएगी, डेल्टा एन की वैल्यू पॉजिटिव आएगी यानी ग्रेटर देन जीरो, तो इस केस में क्या होगा, केपी बड़ा होगा किससे, केसी से। सेकंड ऑप्शन में डेल्टा एन की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी हो रहा है, तो केपी बराबर होगा किससे, केसी से। नेक्स्ट ऑप्शन में अपन चेक करते हैं, यहाँ पे डेल्टा एन की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव, डेल्टा एन की वैल्यू नेगेटिव, तो यहाँ पे केपी लेस देन होगा केसी से। यही आपका क्वेश्चन है कि किस ऑप्शन के अंदर केपी की वैल्यू है वो कम आ रही है केसी से, तो कौन सा ऑप्शन है, third option is correct. Next question, question number 74। 74 में क्या, which of the following orbitals is meaningless, निम्न में से कौन सा कक्षक अर्थहीन है, यानी कौन सा जो कक्षक है वो पॉसिबल ही नहीं है। तो इस केस में अपन क्या करेंगे, एन की वैल्यू एल की वैल्यू से ज्यादा होनी चाहिए और एन की वैल्यू एल की वैल्यू के इक्वल भी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन में देखते हैं अपन, एन की वैल्यू क्या है 6 और एल की वैल्यू कितनी है 3, तो ये ऑर्बिटल पॉसिबल है। और सेकंड की अपन चेक करते हुए एन की वैल्यू 2 है और एल की वैल्यू भी 2 है, और एन और एल की वैल्यू कभी बराबर नहीं हो सकती। तो बताओ कौन सा ऑर्बिटल है वो अर्थहीन है, second 2D। Next question number 75, 75 में आपको क्या पूछी है, पीएच पूछी है। Calculate pH of a solution whose 100 ml contain 0.2 gram sodium hydroxide dissolve in it. यानी आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड की सबसे पहले आपको कंसंट्रेशन निकालनी पड़ेगी। तो पीएच इक्वल टू होता है माइनस का log 10 base H plus ion की कंसंट्रेशन, और पीओएच इक्वल टू होता है माइनस का log 10 base OH minus ion की कंसंट्रेशन। तो आपको सबसे पहले सोडियम हाइड्रोक्साइड की कंसंट्रेशन निकालनी पड़ेगी। तो इसकी कंसंट्रेशन आप कैसे निकालोगे, तो concentration equal to mole upon volume, और मोल कैसे निकालोगे, 0.2 अपॉन इसका मोलर मास कितना होता है 40 ग्राम पर मोल, अपॉन इसका वॉल्यूम कितना है 100 एम एल। इसको आप लीटर में कन्वर्ट करने के लिए 1000 से मल्टीप्लाई कर दो, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट, तो जो आपके पास कंसंट्रेशन आएगी वो आएगी 0.2 अपॉन 4।
तो ये आ जाएगी वन अपॉइंट ट्वेंटी, जिसको आप रिप्रेजेंट कर सकते हो पॉइंट जीरो फाइव से, और इसको लिखोगे आप फाइव इंटू टेन की पावर माइनस का टू। यानी आपके पास NaOH की कंसंट्रेशन आ गई और NaOH की कंसंट्रेशन आ गई, it means किसकी कंसंट्रेशन आ गई आपके पास, OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन आ गई। और तो इससे आप pOH कैलकुलेट करो तो pOH इक्वल टू माइनस का log ten base this two into five into five into ten की पावर माइनस का टू। तो इसकी वैल्यू आप कैलकुलेट करोगे तो two minus log ten base five कितनी होगी, वन पॉइंट थ्री के अराउंड। ये आपके पास पीओएच आ गया। तो पीएच कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो पीएच बराबर हो गया फोर्टीन माइनस का पीओएच, तो फोर्टीन माइनस पीओएच कितना दे दिया एक पॉइंट तीन, तो ये ट्वेल्व पॉइंट सेवन के अप्रोक्सीमेटली आएगी। तो कौन सा ऑप्शन ट्वेल्व पॉइंट सेवन के नियरेस्ट है, तो second option is correct. Next question, question number seventy six क्या है, इन द फॉलोइंग रिएक्शन, ये आपको रिएक्शन गिवन है, ठीक है, which two substance are Bronsted base. Bronsted base, Bronsted acid क्या होता है, जो H प्लस आयन डोनेट करता है, और ब्रोंस्टेड बेस क्या होता है, जो H प्लस आयन गेन करता है। तो आपको ब्रोंस्टेड बेस का पता करना है इसके अंदर। तो देखो इस रिएक्शन के अंदर ये आयन है वो H प्लस आयन क्या कर रहा है, डोनेट कर रहा है, तो ये तो हो गया इसका एसिड, ये हो गया एसिड, और ये H प्लस आयन गेन कर रहा है, तभी तो हाइड्रोनियम आयन में कन्वर्ट बना, तो ये क्या हो गया, बेस हो गया। तो एक तो बेस कौन सा हो गया, एक तो बेस हो गया H2O। Acid का कॉन्जुगेटेड हमेशा क्या होगा, बेस, तो ये हो गया इसका एसिड का कॉन्जुगेटेड बेस हो गया। और तो सेकंड जो बेस है वो क्या हो गया, कार्बोनेट आयन हो गया। तो कौन सा ऑप्शन सही है, fourth option is correct. Next question 77, KSP of this compound, zirconium phosphate का आपको केएसपी कैलकुलेट करना है, और अगर इस फॉर्म में आपको कोई कंपाउंड दे रखा है, इसके लिए केएसपी आप कैसे लिखते हो, x की पावर x, y की पावर y और s की पावर x प्लस y। तो केएसपी इक्वल टू क्या आ जाएगा, x की पावर x, x की वैल्यू इसको इसके साथ कंपेयर करो, x की वैल्यू कितनी हो जाएगी थ्री, तो x इक्वल टू कितना आ जाएगा थ्री, और y इक्वल टू कितना आ जाएगा फोर। तो थ्री की पावर थ्री, फोर की पावर फोर, s की पावर थ्री प्लस फोर। तो इसको आप कैलकुलेट करें तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, सिक्स नाइन वन टू एस की पावर फोर आएगी। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन दे रखा है आपको, थर्ड ऑप्शन दे रखा है, तो third option is correct.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which condition process is spontaneous at all temperature. यानी टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं कर रहा है कोई भी टेम्परेचर को, प्रोसेस क्या होगा, स्पॉन्टेनियस। और स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के लिए डेल्टा जी क्या होगा, नेगेटिव होगा। और, और we know delta G equal to क्या होता है, डेल्टा एच माइनस का टी डेल्टा एस। तो delta G, delta H, delta H क्या होना चाहिए, ये नेगेटिव होने के लिए डेल्टा एच का नेगेटिव होना बहुत जरूरी है। तो फर्स्ट ऑप्शन अपन पुट करते हैं, डेल्टा एच है वो क्या है, नेगेटिव है, माइनस टी डेल्टा एस क्या होना चाहिए, पॉजिटिव, क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव और नेगेटिव में नेगेटिव ऐड होगा तो क्या होगी, ओवरऑल डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव होगी। तो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के लिए डेल्टा जी का नेगेटिव होना बहुत जरूरी है। तो कौन सा ऑप्शन होगा, first option is correct. Next question number 79, which one of the following is an intensive property. निम्न से कौन सा एक मात्रा स्वतंत्र गुणधर्म है जो अमाउंट पे डिपेंड नहीं करता है। तो फर्स्ट ऑप्शन है EMF of cell. EMF of cell है जो कभी अमाउंट पे डिपेंड नहीं करता, बाकी सब एंट्रोपी है, एंथैल्पी है, इंटरनल एनर्जी है, ये सब क्या होंगे, अमाउंट पे डिपेंड करेंगे। तो कौन सी इंटेंसिव प्रॉपर्टी होगी, सेल का विद्युत वाहक बल, EMF of cell. First option is correct. Next question, reaction आपको दे रखी है C H four carbon plus four hydrogen में ब्रेक डाउन होगा, C two H six two C plus six hydrogen break down होगा। इसके लिए एंथैल्पी एक्स वन है, इसके लिए एंथैल्पी एक्स टू है। तो देखो सी एच फोर है, इसमें चार सी एच बॉन्ड है और इसकी जो बॉन्ड एनर्जी है वो आपको दे रखी है, डेल्टा एच है वो किसके इक्वल होगी, एक्स वन के बराबर, और ये किसके बराबर होगा, four delta H C H bond. इसमें चार सी एच बॉन्ड है तो सी एच बॉन्ड की बॉन्ड एनर्जी किसके इक्वल हो जाएगी, एक्स वन अपॉन फोर के इक्वल हो जाएगी। ठीक है, अब आपसे पूछे सीसी बॉन्ड की bond energy, bond energy of CC bond, तो अपन सी टू एच सिक्स की बात करते हैं तो इसके अंदर एक तो कार्बन कार्बन बॉन्ड होगा और बाकी सब क्या होंगे, कार्बन हाइड्रोजन की बॉन्ड होंगे। तो डेल्टा एच इक्वल टू क्या हो जाएगा, delta H C C plus six into delta H C H bond. और ये डेल्टा एच कितना दे रखा आपको, एक्स टू दे रखा है, और delta H C C bond की बॉन्ड एनर्जी आपको क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है, plus six into delta H C H bond कितना है, एक्स वन अपॉन फोर। तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास, delta H C H bond C C bond की जो बॉन्ड एनर्जी है वो क्या हो जाएगी, एक्स टू माइनस का three point two X one. ऐसा कौन सा ऑप्शन दे रखा है, ऐसा फोर्थ ऑप्शन दे रखा है, तो fourth, fourth option is correct.
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 81, ये आपको एक रिएक्शन दे रखी है, इसके अंदर आपको एक्स, वाई और जेड की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो सबसे पहले अपन लिखेंगे ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन। तो ऑक्सीडेशन देखो इसका हो रहा है, यहाँ पे कार्बन का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है प्लस फोर, और यहाँ पे कार्बन का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है सॉरी प्लस थ्री, और यहाँ पे प्लस फोर। तो सबसे पहले आप लिखोगे ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन। तो ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन में क्या है, C two O four minus two किसमें कन्वर्ट हो रहा है, सी ओ टू में हो रहा है। इधर कार्बन के टू एटम है तो इस साइड आप टू एटम कर दो, यहाँ पे प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट है और यहाँ पे प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है। तो पर मॉलिक्यूल की अगर बात करूं तो दो इलेक्ट्रॉन रिलीज होंगे, एक कार्बन के लिए प्लस थ्री से प्लस फोर एक इलेक्ट्रॉन का चेंज, और दो कार्बन के लिए दो इलेक्ट्रॉन का चेंज। तो ये आपकी होगी ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन। अब अपन बात करते हैं रिडक्शन हाफ रिएक्शंस की। तो permanganate ion M N O four minus one जो एम एन प्लस टू में क्या हो रहा है, कन्वर्ट हो रहा है। तो यहाँ पे इसका ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है, प्लस सेवन, जो फाइव इलेक्ट्रॉन गेन करके किसमें कन्वर्ट होगा, प्लस टू में। ये होगी रिडक्शन हाफ रिएक्शन। अब आपको इन इलेक्ट्रॉन को कैंसिल आउट करने हैं, तो इलेक्ट्रॉन कैंसिल आउट कब होगा, इक्वेशन फर्स्ट को फाइव से मल्टीप्लाई करोगे, इक्वेशन सेकंड को टू से, तो इसको मल्टीप्लाई फाइव कर दो और इसको मल्टीप्लाई टू कर दो, देन आफ्टर ऐड कर दो। तो आपने क्या किया, इक्वेशन जो फर्स्ट है उसको मल्टीप्लाई किया फाइव से, प्लस इक्वेशन सेकंड है उसको मल्टीप्लाई किया आपने टू से। तो इक्वेशन क्या आएगी आपके पास, five C two O four minus two, इसको आपने किससे किया, टू से, तो two M N O four minus one plus again इधर क्या आएगा, टू एम एन प्लस टू और टेन सी ओ टू। अब कार्बन और मैंगनीज बैलेंस हो गई, आप चेक कर सकते हो। और अब आपको ऑक्सीजन और हाइड्रोजन बैलेंस करना है, तो ऑक्सीजन एसिडिक मीडियम में ऑक्सीजन बैलेंस करना है, तो यहाँ पे ट्वेंटी ऑक्सीजन होगी और यहाँ पे एट होगी, तो यहाँ पे ट्वेंटी एट ऑक्सीजन के एटम होगी। और इस साइड ऑक्सीजन के एटम कितने होगी, इस साइड ट्वेंटी ऑक्सीजन के एटम होगी। तो इधर ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए आप इधर एट एच टू को आपको ऐड करना पड़ेगा। और तो ऑक्सीजन बैलेंस हो गया। और हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए जिस साइड हाइड्रोजन डिफिशियंट है वहां पे उतने एच प्लस है ना ऐड कर दो। इस रिएक्शन को आप कंपेयर करो इस रिएक्शन के साथ, तो x की वैल्यू आपके पास क्या आएगी, x की वैल्यू टू आएगी, y की वैल्यू कितनी आएगी फाइव, और z की वैल्यू कितनी आएगी सिक्सटीन। तो टू फाइव सिक्सटीन कोफिशिएंट आएंगे, तो टू फाइव सिक्सटीन कौन सा ऑप्शन सही है, फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what will be the pH of aqueous solution of ammonium formate? Ammonium formate की पीएच आपको कैलकुलेट करनी है, यानी कि अमोनिया प्लस फॉर्मिक एसिड, ये अमोनियम फॉर्मेट का फॉर्मेशन करेंगे और ठीक है ना, ये क्या हो गया, अमोनियम फॉर्मेट हो गया। तो ये किससे मिलके बना है, वीक बेस और वीक एसिड से मिलके बना है, जिसकी पीएच कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करेगी। तो इसके लिए पीएच का फॉर्मूला क्या होगा, pH equal to seven plus half P K A minus का हाफ पी के बी। तो पीएच इक्वल टू क्या हो जाएगा, सेवन प्लस हाफ पी के, और पी के की वैल्यू कितनी देर की है, three point eight minus half P K B, और पी के बी की वैल्यू कितनी देर की है, फोर पॉइंट एट। और तो पीएच कितनी आएगी, सेवन प्लस वन पॉइंट नाइन माइनस का टू पॉइंट फोर, तो ये आएगी आपके पास सिक्स पॉइंट फाइव के अराउंड आ जाएगी। तो कौन सा ऑप्शन होगा, second option is correct. Next question, question number 83, between two orbitals are located along the axis. ये अलोंग द एक्सिस होगी, अलोंग द एक्सिस होनी चाहिए, नॉट बिटवीन द एक्सिस, यानी बिटवीन द एक्सिस नहीं होनी चाहिए, ये बिटवीन द एक्सिस नहीं होनी चाहिए। तो अगर मैं डी ऑर्बिटल्स की बात करूं तो D X Y Z, D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स, ये हमेशा क्या होता है, इन बिटवीन द एक्सिस होता है, इन बिटवीन द एक्सिस होते हैं। जबकि D X square Y square और डी जेड स्क्वायर ये सब क्या होंगी, अलोंग द एक्सिस होंगी, अलोंग द एक्सिस। पी की बात करूं तो पी एक्स, पी वाई और पी जेड, ये तीनों जो ऑर्बिटल्स हैं वो भी क्या होंगे, अलोंग द एक्सिस होंगे। तो इन ऑर्बिटल्स को अपने को डिटरमाइन करना है, क्योंकि आपको क्वेश्चन में पूछा दोनों कक्षक अक्षों पर स्थित होंगे, ना कि अक्षों के मध्य, और इन बिटवीन द एक्सिस नहीं होनी चाहिए। तो अलोंग द एक्सिस ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता और ये नहीं हो सकता। क्या होंगे और पी जेड और D X square Y square. तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट. ठीक है, तो ये फिजिकल वाला पोर्शन मैंने सोल्व आपको करवा दिया। Thank you so much. जय CLC.
हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dayal Chaudhary, team CLC, team chemistry. DTSE का पेपर जैसे कि आपने सबने दे लिया, अब जो भी आपके सामने समस्या है उनका सिंप्लीफाई Solution अपन देखते हैं। जो भी प्रॉब्लम्स हो आप यहाँ से उसका वीडियो Solution देख सकते हैं। जैसे फर्स्ट अपने 84 इनऑर्गेनिक का पार्ट में डिस्कस करने जा रहा हूँ यहाँ। Which of the following metal gives inflammable gas with both acid and base, मतलब कि ऐसा कौन सा मेटल है जो एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्शन करके फ्लेमेबल गैस दे, इसका मतलब है ज्वलनशील। तो वो आपकी कौन होंगी, एम्फोटेरिक मेटल्स। तो ये दोनों आपकी एम्फोटेरिक मेटल्स है। ये एसिड के साथ करवाए चाहे बेस के साथ रिएक्शन करवाए, ये दोनों के दोनों ही क्या, दोनों के साथ ही एच टू गैस लिबरेट करती है। और एच टू गैस आप जानते हो पॉप साउंड के साथ जलती है। क्लियर? तो ये बात हो गई अपने इस क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन की और बात करें अपन। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है student, ionization energy of fluoride is 320 kilojoule mole inverse. याद रखिए आप हमेशा किसी भी एक एलिमेंट की अगर आयनाइजेशन एनर्जी की बात करें अपन, हाँ, तो किसी भी एक एलिमेंट की आयनाइजेशन एनर्जी की बात करें, सपोज करो अपने पास एटम ए है, क्लियर, ये आपका जा रहा है ए प्लस में, इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, तो ये हो गई आई ई। अब वापस ये इधर आएगा, वो हो गई ये इलेक्ट्रॉन गेन करना। ये दोनों इक्वल होते हैं, बस साइन का फर्क है, ये पॉजिटिव होती है और ये नेगेटिव होती है। वैसा ही यहाँ पे का है कि जो फ्लोराइड है उसकी आयनाइजेशन एनर्जी कितनी है, 320, तो फ्लोरीन की ई कितनी होगी, तो फ्लोरीन की ये इतनी ही होगी, बस नेगेटिव में आ जाएगी। तो आपका कौन सा आंसर हो जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपन बेटा। ये भी अच्छा क्वेश्चन है। The correct order of acidic strength of the following is. तो हमेशा ध्यान रखें ऑक्साइड और ऑक्सी एसिड की जब भी बात करें उनका जो एसिडिक स्ट्रेंथ होता है, फिर से ध्यान से सुनना, मैं ऑक्साइड और सिर्फ ऑक्सी एसिड की बात की है, इनका जो एसिडिक स्ट्रेंथ होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के, चाहे एल टू आर चले चाहे डाउन द ग्रुप चले। तो यहाँ पे देखो ये तो एम्फोटेरिक हो गया, सबसे कम एसिडिक हो ही गया। अब ये तीनों एसिडिक है, इसमें आपका प्लस फोर में है, ये प्लस फाइव में है, ये प्लस फोर में है, लेकिन साथ में ई एन देखें तो सबसे ज़्यादा ई एन इसी की है 2.5, यहाँ पे इसकी ई एन कितनी है 2.1, यहाँ पे सिलिकॉन की 1.8 हो गई और एल्यूमिनियम की आपकी और भी कम हो जाती है। क्लियर? तो यहाँ पर देखा जाए तो आपका कौन सा सीक्वेंस आ जाएगा, फर्स्ट सीक्वेंस इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं डियर।
Which of the following have an incorrect order of ionization energy. तो यहाँ आपको पता है लेड की आयनाइजेशन एनर्जी टिन से ज्यादा हो जाती है ड्यू टू लेंथेनॉइड कंट्रैक्शन, तो ये तो सही है। ये आपका एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बन चुका है नियॉन, और ये आपका बना है अभी सोडियम इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद में। तो आपको पता है नियॉन की आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होती है, तो ये बात भी सही है। यहाँ पे बात करें, ये तो बन चुका है हीलियम और ये बन चुका है आपका नाइट्रोजन, समझ रहे? तो यहाँ पर इसकी ज्यादा होगी, किसकी? हीलियम की। कहने का मतलब लिथियम प्लस की ज्यादा होगी ओ प्लस से। तो आपका कौन सा आंसर आ जाएगा यहाँ पर? थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पे correct order of increasing radii are, तो रेडियस का जब भी साइज पूछे तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक सीरीज में तो हमेशा ध्यान रखें जेड बढ़ने पर साइज कम होता है। तो सबसे पहले जैसे बेरिलियम से लार्ज कौन होता है? मैग्नीशियम, और मैग्नीशियम से लार्ज हो जाएगा आपका सोडियम। एस ब्लॉक के लिए यही तो कहा जाता है, बेरिलियम प्लस टू से एनलार्ज होता है magnesium plus two, magnesium plus two से एनलार्ज होता है लिथियम प्लस, और लिथियम प्लस से एनलार्ज होता है सोडियम प्लस। तो सोचने की जरूरत ही नहीं है, ये आपका फर्स्ट ही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next, the incorrect order of bond dissociation energy. याद रखें बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी जो होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू चलती है साइज, साइज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होगा। तो यहाँ पर देखें सबसे स्मॉल है तो सबसे स्ट्रॉन्ग, फिर इससे थोड़ा एनलार्ज हुआ, फिर एनलार्ज हुआ, ये तो सही है। यहाँ पे देखें अब साइज के अनुसार तो सबसे स्ट्रॉन्ग होना चाहिए था ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को, लेकिन एक्चुअली यहाँ क्या होता है, कार्बन है, ये आपका नाइट्रोजन है और ये आपका ऑक्सीजन है, सिंगल बॉन्ड है। तो इसके वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन और बच गए? थ्री, चार होते हैं, एक ने बॉन्ड बना लिया, इसके कितने बचे हुए? फोर। तो बहुत स्मॉल साइज होने से यहाँ पे एक अलग से इफेक्ट पड़ गया, lone pair lone pair repulsion, जिस वजह से ये बॉन्ड सबसे कमजोर हो जाएगा, ये स्ट्रेंथ का सही ऑर्डर रहेगा, तो आपका सेकंड इनकरेक्ट हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट चलते हैं, जैसे ये रहा, ये सही है, ठीक है। Next, in which of the following the value of magnetic moment is not change. ये आपको एमओटी से देखना है, ठीक है। एमओटी से देखेंगे तो आप इसका करेक्ट आंसर ये पाएंगे। कैसे? एमओटी से कॉन्फ़िगरेशन भरे, ऑक्सीजन का भरते हैं पहले, sigma one S two, sigma one S star two, sigma two S two, sigma two S star two, फिर sigma two P Z two, pi two P X two, pi two P Y two, फिर आपका pi two P X anti bonding, pi two P Y anti bonding. तो यहाँ पे देखो दोनों के पास एक एक, ये तो है O two, O two plus बनाना हो तो एक इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ेगा, तो अनपेड एक बच जाएगा, तो मैग्नेटिक मोमेंट 1.73 आ जाएगा। और अगर O two minus बनाना है तो एक इलेक्ट्रॉन और गेन हो जाएगा, तो भी अनपेड एक ही बचेगा। क्लियर? तो आपका कौन सा आंसर रहेगा यहाँ पे? थर्ड करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट चलते हैं अपन, देखिएगा यहाँ बात कर रहे हैं in which of the following changes adjacent bond angle increases, मतलब सबसे नजदीक वाले बॉन्ड एंगल कहाँ पर इंक्रीज हो रहा है ये बात कर रहा है। तो जैसे यहाँ पे बात करें एस पी हाइब्रिडाइजेशन था, इसमें एस पी थ्री हो गया, तो यहाँ पर तो बॉन्ड एंगल 180 से कितने आए हैं, 109 आ रहा है, तो यहाँ तो कम हो रहा है। यहाँ पे बात करें एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन से S P three D two हो रहा है, तो यहाँ पे तो नियरेस्ट बॉन्ड एंगल 90 का ही आ जाएगा, 109 था यहाँ। Clear? B F three S P two hybridization है तो 120 बॉन्ड एंगल आता है एस पी टू में, और यहाँ पे एस पी थ्री हो गया 109, तो बॉन्ड एंगल कम ही हुआ है। यहाँ पे एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है अमोनिया में, और बॉन्ड एंगल आ रहा है वो कितना होता है 107.8, जबकि यहाँ पर एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, कोई लोन पेयर नहीं, तो बॉन्ड एंगल यहाँ पर कितना आ रहा है 109, तो यहाँ पर इंक्रीज हो रहा है। फोर्थ करेक्ट, सॉरी, तो यहाँ पे फोर्थ आपका करेक्ट आंसर है होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ये काफी अच्छा क्वेश्चन है। देखो which of the following statement is not correct, आपको यहां से इनकरेक्ट स्टेटमेंट निकालना है। The maximum number of atoms in one plane in B three N three S six twelve है क्या? तो इसकी स्ट्रक्चर बिल्कुल बेंजीन की तरह ही होती है, सबके पास एक एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ होता है, सबके पास क्या जुड़ा हुआ होता है, एक एक हाइड्रोजन। इसके पास लोन पेयर है, इसके पास vacant d orbital back bonding हो जाती है यूं। तो आप यहाँ पे देखो sp2 है, ये भी sp2 है, ये सारे sp2 hybridization रख रहे हैं, तो ये तो प्लेनर हो ही गए। और sp2 से डायरेक्ट अटैच एटम भी हमेशा प्लेनर होता है, तो 6 ये और 6 ये, 12 एटम एक ही प्लेन में, ये बात सही है। फिर एस थ्री ओ नाइन की स्ट्रक्चर देखना, sulphur oxygen oxygen S O three का ट्राइमर है ये, S O three cyclic trimeric form में ही एग्जिस्ट करता है ये, double bond O double bond O double, एक मिनट यहाँ नहीं होगा, double bond O double bond O double bond O double bond O. तो ये कह रहा है इसके अंदर S O S linkage present है, बिल्कुल ये रहा एस ओ एस लिंकेज इसमें प्रेजेंट है, ये बात भी सही है। Maximum number of identical bond angles in C L O four minus, देखो C L O four minus का एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, लोन पेयर सेंट्रल एटम के पास जीरो है, तो ऐसे में one zero nine twenty eight के बॉन्ड एंगल कितने होंगे, सिक्स होंगे, न कि फोर। तो आपका इनकरेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट बात करते हैं, ये आपका बोरेक्स वाली बात हो गई। तो इसकी स्ट्रक्चर देखना, बोरेक्स में क्या होती है, B O oxygen boron oxygen boron oxygen boron boron, यहाँ ओ एच जुड़ा होता है, इधर ओ एच जुड़ा होता है, इधर ओ एच जुड़ा होता है और एक ओ एच यहाँ, और एक ऑक्सीजन यहाँ होती है, ये नेगेटिव हो गया। तो यहाँ पे देखो two two four two six two eight, इसका ऑक्टेट कंप्लीट है एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन वाले का, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट है, लेकिन यहाँ एस पी टू है two two four two six, इसका ऑक्टेट कंप्लीट ना है ना इसका है, तो सिर्फ दो सेंटर है जिनका ऑक्टेट कंप्लीट है। Clear. Next, K F combine with H F to form K H F two the compound contain the species. हाँ बिल्कुल, ये के एच एफ टू बनाएगा, ये हमेशा ध्यान रखना, इसमें एक तो के प्लस और एक H F two minus exist करेगा। ये कैसे एग्जिस्ट करता है, ये फ्लोराइड है और ये आपका एच एफ है, तो एच बॉन्ड के द्वारा ये सर्वाइव कर जाता है। ये आपका क्या आ गया, एच बॉन्ड। क्लियर। तो आपका कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। In S P three D two hybridization कौन से डी ऑर्बिटल यूज होते हैं, तो याद रखें एस पी थ्री डी के लिए तो कौन सा होता है D Z square, S P three D two के लिए कौन सा होता है डी एक्स स्क्वायर, तो इसके लिए कौन सा होता है D X square Y square और डी जेड स्क्वायर। और S P three D three आ जाता तो कौन सा होता है D X square Y square D Z square और डी एक्स वाई। तो आपके इसकी बात कर रहा था, तो आंसर कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट आंसर करेक्ट आंसर रहेगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले।
हाइब्रिडाइजेशन से ये भी कोई दिक्कत ना है। इसकी शेप पूछी है तो हाइब्रिडाइजेशन इसका कितना हो गया, S P three. S P three hybridization होने का मतलब ये तो लोन पेयर, लोन पेयर को कभी शेप में काउंट करते नहीं है, तो ट्राइगोनल पिरामिडल शेप आ गई है, तो pyramidal. Clear. Next, which is the most stable carbonate. Carbonate polyatomic anion है और इनकी स्टेबिलिटी जो होती है थर्मल स्टेबिलिटी वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू चलती है फाई, और फाई आपका होता है चार्ज अपॉन साइज, तो जो साइज में बड़ा है वो ज्यादा स्टेबल है, तो कौन सा आ गया, बेरियम कार्बोनेट। क्लियर। नेक्स्ट चलते हैं। The tendency to lose their valence electron easily by alkali metals makes them. Easily electron gain कर रहे हैं मतलब इजीली उनका ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो वो स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट का काम करेंगे, तो स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट आपका कौन सा आंसर आ जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे आपसे बात की है पैरा एंड ऑर्थो हाइड्रोजन में डिफरेंस क्या है, तो जो इसके अंदर आपके जो स्पिन होती है न्यूट्रॉन्स की उसमें फर्क होता है, तो आपका spin of previous second answer हो जाएगा। नेक्स्ट, फोटोकेमिकल स्मोक, एक होता है क्लासिकल स्मोक, एक होता है फोटोकेमिकल स्मोक। ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन इसमें एब्सेंट रहेगी, कौन सी एब्सेंट रहेगी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो ये अपना इनऑर्गेनिक का पार्ट था। Clear, okay, thank you.